Manviya Karuna Ki Divya Chamak पाठ के लेखक सर्वेश्वर दयाल सक्सेना हैं, जिन्होंने बेल्जियम में जन्मे फादर कामिल बुल्के के व्यक्तित्व यानी पर्सनालिटी और जीवन का बहुत ही खूबसूरती से वर्णन किया है। फादर एक ईसाई संन्यासी थे, लेकिन वो आम सन्यासियों जैसे नहीं थे। भारत को अपना देश और अपने को भारतीय कहलाने वाले फादर कामिल बुल्के का जन्म बेल्जियम के रैम्स चैपल शहर में हुआ था, जो गिरजों, पादरियों, धर्मगुरुओं, संतों की भूमि कहा जाता है। लेकिन उन्होंने अपनी कर्मभूमि भारत को बनाया। फादर कामिल बुल्के ने अपना बचपन और जवानी के प्रारंभिक साल रैम्स चैपल में बिताए थे। फादर बुल्के के पिता एक व्यवसायी थे, एक बिजनेसमैन थे, जबकि एक भाई पादरी था और एक भाई परिवार के साथ रहकर काम करता था। उनकी एक ज़िद्दी बहन भी थी जिसकी शादी काफ़ी देर से हुई थी। फादर कामिल बुल्के ने इंजीनियरिंग के आखिरी साल ही पढ़ाई छोड़कर संन्यास धारण कर लिया था। उन्होंने संन्यास धारण करते वक्त भारत जाने की शर्त रखी थी, जो मान ली गई। दरअसल फादर भारत और भारतीय संस्कृति से बहुत ही ज़्यादा प्रभावित थे, इसीलिए उन्होंने पादरी बनते वक्त ये शर्त रखी थी। फादर बुल्के संन्यास धारण करने के बाद भारत आ गए, फिर यहीं के होकर रह गए। वो भारत को अपना ही देश मानते थे। फादर बुल्के अपनी माँ से बहुत प्यार करते थे। वो अक्सर अपनी माँ को याद करते थे। उनकी माँ उन्हें पत्र लिखती रहती थी, जिसके बारे में वो अपने दोस्त डॉक्टर रघुवंश को बताते थे। भारत में आकर उन्होंने जिस सेठ संघ में दो साल तक पादरियों के बीच रहकर धर्मचार की पढ़ाई की। फिर नौ दस साल वो दार्जिलिंग में रहकर उन्होंने पढ़ाई की। इसके बाद उन्होंने कोलकाता से बीए और इलाहाबाद से हिंदी में एमए की डिग्री हासिल की और इसके साथ ही उन्होंने प्रयाग विश्वविद्यालय के हिंदी विभाग में सन 1950 में रामकथा उत्पत्ति और विकास विषय में शोध भी किया। फादर बुल्के ने मातृलिंग की प्रसिद्ध नाटक ब्लू बर्ड का हिंदी में नील पक्षी के नाम से अनुवाद किया। बाद में उन्होंने सेंट जेवियर्स कॉलेज रांची में हिंदी और संस्कृत विभाग के विभागाध्यक्ष के रूप में भी कार्य किया। यहाँ उन्होंने अपना एक प्रसिद्ध अंग्रेजी हिंदी शब्दकोश भी तैयार किया और बाइबल का भी हिंदी में अनुवाद किया। उनका हिंदी के प्रति बहुत ही ज़्यादा प्रेम था, इस बात को झलकाता है।
जहरबाद बीमारी के कारण उनकी 73 वर्ष की उम्र में उनका देहांत हो गया। फादर बुल्के भारत में लगभग 47 वर्षों तक रहे। इस बीच वो सिर्फ तीन या चार बार ही अपनी मातृभूमि बेल्जियम गए। संन्यासी धर्म के विपरीत फादर बुल्के का लेखक से बहुत ही ज़्यादा आत्मीय संबंध था। फादर लेखक के पारिवारिक सदस्य जैसे ही थे। लेखक का परिचय फादर बुल्के से इलाहाबाद में हुआ था। लेखक फादर के व्यक्तित्व से काफ़ी प्रभावित थे। लेखक के अनुसार फादर वात्सल्य और प्यार के साक्षर मूर्ति थे। वो हमेशा लोगों को अपने आशीर्वाद से भर देते थे। उनके दिल में हर किसी के लिए प्रेम, अपनापन और दया भाव था। वो लोगों के दुख में शामिल होते और उन्हें अपना मधुर वचनों से सांत्वना देते थे। वो जिससे एक बार रिश्ता बनाते उसे जीवन भर निभाते थे। फादर की दिली तमन्ना हिंदी को राष्ट्रभाषा के रूप में देखने की थी। वो अक्सर हिंदी भाषियों की हिंदी के प्रति उपेक्षा को देखकर दुखी हो जाते थे। फादर बुल्के की मृत्यु इलाहाबाद में जहरबाद से पीड़ित होकर हुई। लेखक उस वक्त भी दिल्ली में रहते थे, लेकिन उनको फादर की बीमारी का पता समय से नहीं चल पाया, जिस कारण वो मृत्यु से पहले फादर बुल्के के दर्शन ही नहीं कर पाए। इस बात का लेखक को गहरा अफसोस था। 18 अगस्त 1982 की सुबह 10 बजे कश्मीरी गेट के निगलसन कब्रगाह में उनका ताबूत पादरियों रघुवंश जी के बेटे राजेश्वर सिंह द्वारा उतारा गया। फिर उस ताबूत को पेड़ों की घनी छांव वाली सड़क से कब्र तक ले जाया गया। उसके बाद फादर बुल्के के मृत शरीर को कब्र में उतार दिया गया। रांची के फादर पास्कल त्योना ने मसीही विधि से उनका अंतिम संस्कार किया और सबने नम आंखों से फादर बुल्के को अपनी श्रद्धांजलि अर्पित की। उनके अंतिम संस्कार के वक्त वहां हजारों लोग इकट्ठा थे, जिन्होंने नम आंखों से फादर बुल्के को अपना अंतिम श्रद्धांजलि दी। लेखक कहते हैं कि जिस इंसान ने जिंदगी भर दूसरों को वात्सल्य और प्रेम का अमृत पिलाया और जिसकी रगों में दूसरों के लिए मिठास भरे अमृत के अलावा और कुछ नहीं था, उसकी मृत्यु जहराबाद से हुई। ये फादर के प्रति ऊपर वाले का घोर अन्याय है। लेखक ने फादर की तुलना एक ऐसे छायादार पेड़ से की है जिसके फल फूल सभी मीठी मीठी सुगंध से भरे रहते हैं और जो अपनी शरण में आने वाले सभी लोगों को छाया से शीतलता प्रदान करते हैं। ठीक उसी तरह फादर बुल्के भी हम सबके साथ रहते हुए हम जैसे होकर भी हम सबसे बहुत अलग थे। प्राणी मात्र के लिए उनका प्रेम और वात्सल्य उनके व्यक्तित्व को manviya Karuna की दिव्य चमक से प्रकाशमान करता था। लेखक के लिए उनकी स्मृति, उनकी यादें किसी यज्ञ के पवित्र अग्नि की आँच की तरह है, जिसकी तपन वो हमेशा महसूस करते रहेंगे।